सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे Jana Small Finance Bank ने अपने quarterly result disclose कर दिए हैं। तो कैसे रहे हैं इसके क्वार्टर फोर के आंकड़े, चलो देखते हैं डिटेल में और उसका इम्पैक्ट हमें कैसा देखने को मिलेगा स्टॉक के ऊपर कल के दिन मार्केट क्लोजिंग के बाद आए ना। तो यहाँ पर देखोगे भी आ, हम देखेंगे इसके जो ऑल रिजल्ट्स है इसको लेकर, ठीक, ऑडिटेड रिजल्ट्स है। और यहाँ पर जो ऑल फिगर दे रखी है ना वो दे रखी है भी इन रुपीज़ थाउजेंड में या हज़ार में दे रखा है। ये जितना भी आंकड़े ने हज़ार में है लेकिन करोड़ में कन्वर्ट करेंगे। जैसा कि आप लोग देखोगे ये वाला समझो एक करोड़ ग्यारह लाख दस हज़ार सात सौ अठानवे हज़ार, अगर करोड़ में कन्वर्ट करेंगे तो पीछे के चार अंक छोड़ दो, ठीक है। उसके बाद ये बनता है भी एक हज़ार एक सौ ग्यारह करोड़ की इनकम, इसकी इंटरेस्ट अर्न जो किया कंपनी ने वो है भाई। हम टोटल इनकम देख लेते हैं जो अदर इनकम भी इंक्लूड है, ठीक है। तो आपकी बार क्या है बारह सौ नब्बे करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या था, प्रीवियस क्वार्टर में था ग्यारह सौ सतहत्तर करोड़ का और वही प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में था लगभग एक हज़ार नौ करोड़ का। ईयर टू ईयर आप लोग देखोगे इसके रिवेन्यू में जंप है तो क्वार्टर टू क्वार्टर भी रिवेन्यू में जंप है। ये अदर इनकम इंक्लूड होकर है भाई, अदर इनकम यहाँ पर है जो कि लगभग अब की बार अभी एक सौ उनासी करोड़ की, प्रीवियस में थी एक सौ उनतालीस करोड़ के आसपास की और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में थी एक सौ इकसठ करोड़। और जो इंटरेस्ट से अर्न किया है कंपनी ने वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, प्रीवियस क्वार्टर में था एक हज़ार अड़तीस करोड़ का और अब की बार अभी ग्यारह सौ ग्यारह करोड़ का, सॉरी ग्यारह सौ ग्यारह करोड़ का, हाँ प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में था आठ सौ अड़तालीस करोड़ का। तो ये इसके टोटल इनकम्स हैं। और अब के बाद जो टोटल एक्सपेंस देखने को मिल रही हैं, यानी जो खर्चे रहे हैं भाई वो कैसे हैं, यहाँ पर देखोगे लगभग नौ सौ उनचास करोड़ के, प्रीवियस में आठ सौ बयासी करोड़ के और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में सात सौ उनतीस करोड़ के। ईयर टू ईयर इनमें जंप है तो क्वार्टर टू क्वार्टर भी एक्सपेंस में जंप है, बट रिवेन्यू एक्सपेंस से आपकी बार फिर ज़्यादा, तो इसका मतलब कंपनी ने फिर से प्रॉफिट बनाया है। तो प्रॉफिट्स क्या है उससे पहले आप लोग देखोगे यहाँ पर प्रोविजंस, जो प्रोविजंस हमें देखने को मिल रही है वो है लगभग एक सौ पिचहत्तर करोड़ की, प्रीवियस में एक सौ साठ करोड़ थी और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक सौ निन्यानवे। ईयर टू ईयर कम हुए हैं लेकिन क्वार्टर टू क्वार्टर में इंक्रीजिंग आती हुई नजर आए प्रोविजंस में। तो अब की बार जो प्रॉफिट्स हमें देखने को मिले वो यहाँ पर देख सकते हो लगभग तीन सौ इक्कीस करोड़ का भाई, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में एक सौ चौंतीस करोड़ का प्रॉफिट था और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में लगभग अस्सी करोड़ का प्रॉफिट। तो अस्सी करोड़ से तीन सौ इक्कीस करोड़ के प्रॉफिट पे जंप आना ईयर टू ईयर, ठीक है, एक सौ चौंतीस करोड़ से आप लोग देखोगे सीधा तीन सौ इक्कीस करोड़ का प्रॉफिट आना क्वार्टर टू क्वार्टर, ये अपने आप में एक ज़बरदस्त आंकड़े हैं भाई, ठीक है। और काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स जो उम्मीद से परे वो रिजल्ट्स यहाँ पर हमें आते हुए नजर आए हैं। उसके बाद देखोगे अर्निंग पर शेयर जो कि चौंतीस रुपये पचपन पैसे, प्रीवियस में अट्ठारह रुपये तीस पैसे था और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो वहाँ पर चौदह रुपये तिहत्तर पैसे। तो यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हो भी कंपनी ने या फिर बैंक ने एक शेयर के ऊपर कितना रुपया कमाया है, तो चौंतीस रुपये पचपन पैसे जो कि प्रीवियस के तो डबल है अभी ऑलमोस्ट। तो ये इसके रिजल्ट्स है जो कि काफ़ी शानदार आए हैं भाई। अब एनपीए और ग्रॉस एनपीए और चेक कर लेते हैं। एनपीए नीचे के कॉलम में नेट एनपीए और ऊपर के जो है ग्रॉस एनपीए। ग्रॉस एनपीए की अगर बात करें तो लगभग इस क्वार्टर में क्या रहे हैं अभी चार सौ चार सौ चौरानवे करोड़ के, जबकि प्रीवियस में क्या थे चार सौ सतासी करोड़ के और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में थे अभी सात सौ नौ करोड़ के। Year to year gross NPA में बड़ी गिरावट है, तो quarter to quarter gross NPA में हमें हल्का फुल्का इजाफा देखने को मिला है भाई, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखोगे नेट एनपीए ईयर क्वार्टर इस क्वार्टर में जो थे वो लगभग 130 करोड़ के आसपास, जबकि प्रीवियस में क्या थे एक सौ छप्पन करोड़ और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में चार सौ सड़सठ करोड़ थे। ईयर टू ईयर और क्वार्टर टू क्वार्टर इसके एनपीए में भी बड़ी गिरावट आई है। तो अब यहाँ से जिस प्रकार के रिजल्ट्स देखने को मिले हैं इससे पता लगता है कि मंडे के सॉरी कल के दिन स्टॉक में एक ज़बरदस्त जंप हमें देखने को मिलेगा भाई, ठीक है। जिसकी भी होल्डिंग है कल तैयार रहना एक अच्छे खासे रैली के लिए। और इसका जो अर्निंग पर क्या बोल डेट टू इक्विटी, ये भी आप लोग देखोगे भी प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करोगे, प्रीवियस क्वार्टर से कंपेयर करोगे, वहाँ पर भी ये टूटे हैं। तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स अभी, ठीक है। रिवेन्यू सेगमेंट्स यहाँ से देख लेना, तो ये इसके रिजल्ट्स है। इसके अलावा और कुछ पूछना कमेंट में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि इसके रिगार्डिंग कोई खबर आपसे मिस न हो। Thank you for watching the video.